Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज का ये वीडियो उन सभी कैंडिडेट्स के लिए इंपॉर्टेंट है जो भी Assam rifles की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप लोगों को पता ही नहीं चल रहा है कि हम Assam rifles की एग्ज़ाम की तैयारी किस तरह से करें। तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को सारा डाउट क्लियर करने वाले हैं और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हो रही है आप लोग को इंग्लिश में, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करके भी पूछे थे कि सर हम इंग्लिश की जो है तैयारी कैसे करें, हमारा इंग्लिश ही वीक है, बाकी सब्जेक्ट हमारा ठीक है बट इंग्लिश में हम क्या करें कि हमारा एग्जाम में स्कोर अच्छा चल जाए। हम इस वीडियो में आप लोग को इंग्लिश के साथ साथ और भी सब्जेक्ट्स के बारे में बताएंगे कि आपके एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चन पूछते हैं और किस चैप्टर से आपके ज़्यादा क्वेश्चन पूछते हैं। वैसे तो हम आप लोग को वीडियो पहले ही बता चुके हैं बना के कि क्या-क्या टाइप के क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं, लेकिन इसमें आप लोग का 100% डाउट क्लियर होने वाला है और आप लोग को स्ट्रैटेजी भी बताएंगे कि किस तरह से आप लोग को पढ़ाई करना है। मात्र एक महीना आपको टाइम देना है कि आप लोग को तैयारी अच्छे तरीके से हो जाए और एग्जाम में आप लोग अच्छा स्कोर पर कर पाएँ, जिससे आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में भी नाम आ जाए। तो इसके लिए आप लोग को वीडियो को पूरा देखना पड़ेगा और जो बात बताएंगे बस उसको आप लोग ध्यान से सुनिएगा, ठीक। उसके बाद ही आप लोग आ, कुछ जो भी डाउट होगा पूछिएगा। पहले हमारा बात को आप लोग ध्यान से सुनिएगा, उसके बाद आपको जो भी डाउट होगा आप लोग हमसे पूछिएगा। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और Telegram Group में आप लोग ज्वाइन होना शुरू हो जाइए, क्योंकि उसमें भी हम आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देने वाले हैं। तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग आपको सब्जेक्ट के बारे में बता देते हैं कि सब्जेक्ट में आपको किस किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मतलब कि किस टॉपिक से आपके ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले हम लोग मैथ, इंग्लिश, जीके जीएस और कंप्यूटर भी बात करेंगे, रीजनिंग भी बात करेंगे, ठीक। और आप लोग को मालूम ही है कि जो आपका ट्रेड के अनुसार आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। तो जैसे कि आपके रेडियो ऑपरेटर हो, रेडियो ऑपरेटर, रेडियो मैकेनिक, तो इसमें आपके फिजिक्स वगैरह का भी क्वेश्चन आपके उसमें देखने को मिलेंगे रिटन एग्जाम में। रेडियो ट्रेड से रिलेटेड भी आपके क्वेश्चन देखने को मिलते हैं रिटन एग्जाम में, ठीक। तो जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो आपका चैप्टर है वो आपको हम बता देते हैं। और एक बात आप लोग ध्यान से सुनिएगा, आप लोग रिटन एग्जाम की तैयारी तो कर ही रहे हैं, इससे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आप लोग का फिजिकल और साथ में साथ ट्रेड टेस्ट। फिजिकल तो मान लीजिए आप लोग निकलवा निकाल लिए, ठीक। तो ट्रेड टेस्ट भी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रिटर्न से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका ट्रेड टेस्ट है, क्योंकि जब तक आप लोग ट्रेड टेस्ट क्वालिफाई नहीं करेंगे तो आप लोग का रिटर्न में आपको का मौका नहीं मिलेगा। तो आप लोग ट्रेड टेस्ट की भी तैयारी करते रहे, जैसे आप लोग कुक का जो भी फॉर्म फिलअप किए होंगे, रेडियो ऑपरेटर, रेडियो मैकेनिक और भी जैसे क्लर्क है तो क्लर्क के आप लोग टाइपिंग रखिए, क्योंकि टाइपिंग आपको इंपॉर्टेंट है, वहाँ पर आपका फिजिकल के बाद आपका टाइपिंग ही होने वाला है, उसके बाद ही आपका रिटन एग्जाम होगा। तो आपके जो भी ट्रेड से रिलेटेड आप लोग फॉर्म फिलअप किए हैं तो उस ट्रेड का भी तैयारी आप लोग कीजिए। हम वीडियो बना चुके हैं हर एक ट्रेड का, radio operator, radio mechanic, cook, washerman, इन सभी का आप लोग को बता बना चुके हैं, तो आप लोग देख लीजिए। उस वीडियो में जो बात बताए हैं कि आप लोग किस टाइप से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसको तो आप लोग पढ़ना ही है, साथ में साथ एक्स्ट्रा कुछ आप लोग पढ़ के जाइएगा, जिससे आप लोग वहाँ पर जो भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे आप लोग बताते। वरना जब हम फिजिकल स्टार्ट होगा तो आप लोग जिस भी ट्रेड का, तो वहाँ आप लोग को प्रेजेंट में हम आप लोग बताएंगे कि हाँ किस टाइप से अभी वर्तमान में क्वेश्चन आपसे वहाँ पर पूछे जा रहे हैं, उसी टाइप के आप लोग तैयारी कीजिए। वैसे अभी आप लोग तैयारी करते रहिए ट्रेड टेस्ट के अभी, और साथ में साथ रिटर्न का भी, ठीक। तो रिटर्न के बारे में हम लोग सबसे पहले इंग्लिश के बारे में आपका डाउट डाउट क्लियर करते हैं, क्योंकि इंग्लिश में आप लोग का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक। इंग्लिश का आप लोग को तैयारी किस तरह से करना है कि आप लोग का स्कोर बिल्कुल अच्छा हो जाए। इंग्लिश का आप लोग को हम जितना क्लास कराए हैं, आप लोग का प्लेलिस्ट बना हुआ है, आप लोग उस प्लेलिस्ट को चेक कीजिए, प्रैक्टिस भी करवाए हैं और हर एक क्लास हर एक क्लास आप लोग को कराए हैं। जो आपके टॉपिक Assam rifles द्वारा पूछे जाते हैं वही टॉपिक हम कराए हैं। इंग्लिश में तो बहुत सारे टॉपिक है, लेकिन Assam rifles के सिलेबस कुछ अजीब सा ही है, क्योंकि इसमें जो है आपका होता यह है कि सभी चैप्टर से आपके क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, कुछ ही कुछ चैप्टर से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसा कि दो साल से आपके जैसे Assam rifles के द्वारा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसी टाइप के हम आपको क्लास भी कराए हैं। अब अभी कुछ दिन पहले भी आपका क्लास ख़त्म हुआ है, टोटल क्लास करा चुके हैं, और उससे पहले भी मतलब कि जितने भी प्लेलिस्ट बने हुए हैं ना इंग्लिश का, Assam rifles का, उन सभी को आप लोग को याद कर लेना है। क्या करना है, उन सभी को आप लोग को याद कर लेना है। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, साइनोनिम, एंटोनिम, ये सब आपको कराए, उनको याद कर लीजिए। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और इडियम फ्रेज ये सब तो हो सकता है आपके हमारे क्लास से आ जाए, लेकिन साइनोनिम और एंटोनिम का हम आपको कह नहीं सकते हैं। साइनोनिम एंटोनिम के लिए आपको वर्ड मीनिंग याद करना पड़ेगा, वर्ड मीनिंग से ही आप लोग साइनोनिम और एंटोनिम बना सकते हैं। वैसे आप कितना याद कीजिएगा साइनो एंटो तो पॉसिबल नहीं है, तो इसलिए आप लोग को वर्ड मीनिंग उसके लिए याद करना पड़ेगा, तभी आपका साइनोनिम और एंटोनिम क्लियर क्लियर होगा। बाकी वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन और इडियम पढ़िएगा ही तो आपको समझ में आ जाएगा कि इसका आंसर क्या होगा, ठीक। बाकी हम सभी क्लासेस आपको हम करवा चुके हैं, उन सभी क्लासेस को देख लीजिए, और अगर आपको उस क्लासेस आप लोग देख लीजिए, फिर प्रैक्टिस वाला भी आपको हम क्लास करा चुके हैं, वो भी आप लोग देख सकते हैं। और हम आपको एक बात बता दें, आप लोग Telegram Group में जो भी लोग ज्वाइन नहीं हुए ना, जाकर ज्वाइन हो जाइए। आप लोग को हम कुछ प्रैक्टिस कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन जो है आपको हम hand written hand written provide करवाने वाले हैं, ठीक। उसको आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा, जिससे आपका इंग्लिश का जो पकड़ है वो अच्छा हो जाए, चाहे आपके कंजंक्शन से हो, प्रीपोजिशन से हो, आपके आर्टिकल हो, ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आप लोग जो भी एग्ज़ाम दिए हैं उनसे आप लोग पूछ सकते हैं कि एग्ज़ाम में किस तरह से क्वेश्चन आए हैं। ज़्यादा से ज़्यादा आपको फिल इन द ब्लैंक्स से ही क्वेश्चन आते हैं और उसमें भी आपके आर्टिकल फिल करने वाले होंगे, प्रीपोजिशन होंगे, कंजंक्शन होंगे और करेक्ट करेक्ट सूटेबल वर्ड आपके जो होते हैं वो आपको फिलअप करने वाले आते हैं। ज़्यादातर यही क्वेश्चन आते हैं। दो साल से Assam rifles के द्वारा जो दो भर्ती हुई है वो ज़्यादातर इंग्लिश में यही इसी टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं। और बाकी आपके वोकेबुलरी में आपके synonym, antonym, one word substitution और इडियम फ्रेज, इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं। ज़्यादा लेवल के आपके इंग्लिश में क्वेश्चन नहीं आते। ये आपके एसएससी का एग्जाम नहीं है कि आपके क्वेश्चन जो है वो लेवल करेगा। ये Assam rifles का है और इसका भी सिलेबस आपको देखे होंगे, नोटिफिकेशन वगैरह में भी आपको देखने को नहीं मिला होगा कि सिलेबस इसका क्या है। जब आप लोग एग्ज़ाम देने कैंडिडेट गए थे, हमको भी नहीं मालूम था कि इसका सिलेबस क्या है। जब वहाँ पर एग्ज़ाम देने गए सभी तो तब मालूम चला कि हाँ एग्ज़ाम में ये ये सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ठीक, क्लर्क वाले को लिए बता दें कि क्लर्क वाले के लिए कंप्यूटर भी आता है, कंप्यूटर भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। इंग्लिश के बारे में हम आप लोग को बता दिए कि क्या करना है आप लोग को। बाकी हम आप लोग को हैंड रिटर्न खुद से हाथ से लिखा हुआ आप लोग को हम Telegram Group में दो तीन दिन में आपको जो है प्रैक्टिस क्वेश्चन हम आप लोग को भेज देंगे। दस बीस क्वेश्चन हर एक टॉपिक से आपको भेज देंगे और उसको आप लोग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ठीक, बात समझ में आ गया। कोई प्रॉब्लम कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमें Telegram Group में मैसेज कर सकते हैं, पर्सनल हमसे पूछना हो नहीं तो कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। वैसे डाउट होना नहीं चाहिए आप लोग का। क्लास आप लोग लीजिएगा, आप लोग पढ़िएगा तो इंग्लिश आप लोग का अच्छा होगा। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कितना अपने आप में सुधार करते हैं किसी भी सब्जेक्ट के लिए। अगर आपका वो सब्जेक्ट वीक है तो आप लोग उस पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, ज़्यादा टाइम दीजिए। जो आप दो घंटा टाइम देते हैं उसको तीन से चार घंटा उस पर टाइम दीजिए तो आप लोग का अच्छा हो जाएगा। ऐसा नहीं है, कुछ बड़ी बात नहीं है इंग्लिश की आपको से होने वाला नहीं है, बिल्कुल हो जाएगा। मैथ के बारे में बहुत सारे स्टूडेंट पूछ रहे थे कि मैथ में क्या-क्या पूछे जाते हैं, तो देखिए आप लोगों को बता दें, वैसे हम पिछली बार हम भी सोचे थे ना कि इस बार क्या होगा, जो अभी जो जस्ट दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस वाला जो वैकेंसी आया था Assam rifles का तेरह सौ अस्सी पोस्ट वाले, तो उसमें भी हम सोचे थे कि मेंसुरेशन के अलावा और भी कुछ chapter profit and loss, time and work, ये सब पूछे जाएंगे। लेकिन हुआ ये कि केवल मेंसुरेशन से ही क्वेश्चन है।
केवल मेंसुरेशन से ही क्वेश्चन आए, तो आप लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा मेंसुरेशन पर ध्यान दीजिएगा, ठीक। मेंसुरेशन के आप लोग टू डी थ्री डी सभी मेंसुरेशन के जितने फार्मूला है ना उन सभी फार्मूला को आप लोग याद कर लीजिए, ठीक। और आप लोग जहाँ से प्रैक्टिस करना हो, एस एस सी जी डी का जो भी आपके बुक है उनसे भी आप लोग प्रैक्टिस कर ले, कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उससे, ठीक। तो मेंसुरेशन में अभी तक दो, दो, दो साल से Assam rifles के द्वारा केवल मेंसुरेशन से ही मैथ में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हमको लगा था कि पिछली बार profit and loss time and work पूछे जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ज़्यादा से ज़्यादा आपके मेंसुरेशन से ही क्वेश्चन पूछे गए। हो सकता है एक दो क्वेश्चन इस, इस बार भी ऐसा हो या फिर कुछ चेंज हो, लेकिन हमको जहाँ तक लगता है कुछ थोड़ा सा ही, मान लीजिए कि अगर आपसे बीस क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो पंद्रह क्वेश्चन तक हो सकता है कि आपके मेंसुरेशन ही हो, क्योंकि ऐसा पिछली बार दो, दो बार अभी तक ऐसा ही हुआ है, ठीक। तो मेंसुरेशन पर आप लोग मैथ में ज़्यादा ध्यान दीजिए। जीके की बात करें तो जीके का आप लोग हमारे क्लास जो ले रहे हैं वही आपके लिए सफिशियंट है। वैसे आप लोग जीके कहीं से भी पढ़ सकते हैं, बुक वगैरह से भी आप लोग लूसेंट वगैरह का बुक से आप लोग पढ़ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर जिनको बुक पढ़ने में प्रॉब्लम हो रहा है, बुक से आप लोग नहीं पढ़ पा रहे हैं, तो आप लोग जो है अपना हम जो क्लास करवा रहे हैं ना वही आपके लिए बहुत ठीक है, वही आप लोग पढ़ सकते हैं। और भी प्रीवियस क्लासेस आप लोग करा चुके हैं, हम जो क्लास करवाए हैं वो आपके Assam rifles के एग्जाम में हर एक हर एक एग्जाम में जो है पाँच, चार से पाँच क्वेश्चन फंसे हैं, तो इसलिए आप लोग उस क्लास को ले सकते हैं। जो भी कैंडिडेट एग्जाम दिए थे पिछली बार वो हमको बताएं कि सर आपके क्लास से जो है इंग्लिश में भी क्वेश्चन आए हैं और मैथ में भी क्वेश्चन आए हैं। मैथ में तो नहीं बल्कि जी के जी एस में आपके क्वेश्चन आए, मैथ में नहीं आए थे, ठीक। रीजनिंग की बात कर दें, रीजनिंग आप सभी को आता होगा, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होंगे जिनको रीजनिंग आता नहीं होगा। ये उतना हार्ड सब्जेक्ट नहीं है, बहुत सिंपल सब्जेक्ट है। अगर आप लोग इसको अच्छे तरीके से पढ़ते हैं दस से पंद्रह दिन में आपका रीजनिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो रीजनिंग में जो प्रीवियस आपके ज़्यादा किस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए वो आपको बता देते हैं। कोडिंग डिकोडिंग से, coding decoding, number series, number series, फिर उसके बाद आपका ब्लड रिलेशन, ब्लड रिलेशन से भी था, ठीक। और यही और दो तीन चैप्टर थे जो हम प्रैक्टिस वगैरह कराए हैं, उन्हीं सबसे आपके क्वेश्चन आए थे। तो रीजनिंग जो है आप लोग को परेशान करने वाली नहीं है, जो ज़्यादा परेशान करने वाली है वो आपके इंग्लिश था। तो इंग्लिश आप लोग क्लासेस लीजिए, हम आपको हैंड रिटन प्रैक्टिस भी भेजने वाले हैं, Telegram Group में ज्वाइन हो जाइए जल्दी से जल्दी, ठीक। तो वहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा। और आपके क्लर्क वाले जो है कंप्यूटर, कंप्यूटर के आप लोग को हम क्लासेस करा चुके हैं, और हो सके तो और भी कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो वो आपको हम Telegram Group में सब भेजते रहेंगे, ठीक।
और बाकी और भी जो भी ट्रेड हैं आपके, रेडियो ऑपरेटर हो, रेडियो मैकेनिक हो, ठीक, इन सभी के भी आपके रिटन एग्जाम आप लोग दीजिएगा तो आपको ट्रेड से भी कुछ क्वेश्चन आप लोग को देखने को मिलेंगे, इससे रिलेटेड आपके ट्रेड से भी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। बाकी आपका मैथ, रीजनिंग, जीके, इंग्लिश ये तो आपका रहेगा ही, ठीक। आपके ट्रेड के अनुसार आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वो अलग मैटर है। लेकिन जो आपका मेन सब्जेक्ट है इंग्लिश, रीजनिंग, मैथ, जीके, ये, ये तो आपके सभी के ट्रेड में पूछे जाते हैं, ठीक। तो मात्र आप लोग समझिए कि आपके पास एक महीने का ही टाइम है। आप लोग ये मत सोचिए कि हमारा जब ट्रेड टेस्ट निकलेगा, फिजिकल निकलेगा तभी हम रिटन एग्जाम की तैयारी करेंगे। तो ऐसा कीजिएगा तो आप लोग एग्जाम में अच्छा स्कोर नहीं कर पाएंगे। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है कि एक अप्रैल कल हो ही गया, कल एक अप्रैल हो ही गया और एक मई से आप लोग का फिजिकल स्टार्ट ही होने वाला है, तो समझिए एक महीने आपका है। तो एक महीने में आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कर सकते हैं। आप लोग तैयारी कीजिए। आप लोग को टाइम टेबल किस तरह से आपको डिसाइड करना है आप लोग खुद डिसाइड कीजिए। बाकी जो आपका वीक सब्जेक्ट है उस पर ज़्यादा फोकस कीजिए, तभी आप लोग का कुछ होने वाला है, वरना फिर आपका अच्छा स्कोर नहीं हो पाएगा आपके रिटन एग्जाम में। तो आप लोग फिजिकल के साथ साथ रिटन एग्जाम, ट्रेड टेस्ट, इन सभी का तैयारी आप लोग करते रहिए। आप लोग को टाइम बहुत ज़्यादा पहले ही मिल चुका था, जब आपका नोटिफिकेशन आया तभी से आपको तैयारी करना शुरू कर देना चाहिए था। तब भी कोई बात नहीं है, अभी जो लोग नहीं किए हैं तो स्टार्ट कर दिए अच्छे तरीके से आप लोग तैयारी कीजिए और क्लासेस जो करा रहे हैं वो आप लोग को डेली लेते रहना है, ठीक। बाकी कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, आप लोग के लिए हमेशा हम हेल्प करने के लिए तैयार हैं, हमेशा पहले से भी करते आ रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे, ठीक। कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग से रिक्वेस्ट है ज़रूर पूछिएगा। बाकी कोई डाउट रह गया हो तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं, ठीक। चलिए आप लोग से मिलते हैं। आज तो क्लास आप लोग का जो है नहीं हो पाएगा, थोड़ा आपका क्वेश्चन अच्छे तरीके से तैयार नहीं हो पाया और थोड़ा जो कल हम आप लोग को करेंसी और देश, देश की राजधानी और करेंसी वाली करवाए थे ना, उसका भी और डिटेल्स हम थोड़ा सर्च कर रहे हैं कि क्या क्या आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकता है, तो इसलिए आज थोड़ा क्वेश्चन तैयार नहीं हो पाया। तो कल आपको जीके की क्लास कल देखने को मिलेगी, आज क्लास आपका नहीं हो पाएगा, इसके लिए आपके लिए आपको सॉरी बोलना चाहते हैं। तो आप लोग जितने भी क्लासेस हो रहे हैं उन सभी को आप लोग याद कीजिए रिवीजन के लिए और अपने पढ़ाई को जो है अच्छे तरीके से ध्यान दीजिए, कोई कमी नहीं रहना चाहिए, ठीक। चलिए आप लोग से मिलते हैं कल के क्लास में जीके के रात के आठ बजे। कल आप लोग क्लास में आ जाइएगा, कल आपका रात के आठ बजे जीके जीएस का क्लास होगा। चलिए मिलते हैं कल के क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।